दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग जीओनी के अपकमी स्मार्टफून जीओनी S11 के बाड़े में बात करने वाले हैं जो की जीओनी के दोरा बहुत जल्दा लॉंच किया जा सकता है थाइलेंड के अंदर तो दोस्तो बने रहे हैं आज की वीडियो को सबसे पहले देख सकें तो दोस्तो चलिए आज की वीडियो सुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले हमोग जीओनी S11 के कुछ ऐसे स्पेसिफिकेशन्स के बाड़े में बात कर लेते हैं जिसे जीओनी ने कनफर्म किया है टीजर के माध्यम से तो दोस्तो जीओनी S11 में 5.99 इंच के फूल HD वाली फूल व्यू डिस्प्ले दी गई है जिसका रिजोलूसन 1080 x 2160 पिक्सल का दिया गया है दोस्तो बात करें कैमरा की तो जीओनी S11 में 16 प्लस 5 मेगापिक्सल का डूल एडियर कैमरा दिया गया है जो की LED फ्लेस के साथ आता है और साथ में 16 प्लस 8 मेगापिक्सल का डूल फ्रन्ट कैमरा दिया गया है दोस्तों बात करें इस टोरी जो रैम की तो जी उनी एस 11 में 6 GB की रैम दी गई है और 64 GB की इंटरलर मेमोरी दी गई है जिसे आप एक्स्पेंड कर सकते हैं दोस्तों जी उनी एस 11 मेटल यूनी बडी डिजाइन के साथ आता है और इसके रियर पैनल पे फिंगर पिंड स्कैनर दिया गया है तो दोस्तों ये तो हुगे जी उनी एस 11 के कंफर्म स्पेसिफिकेशन की बात और अब हम लोग बात कर लेते हैं जी उनी एस 11 के कुछ ऐसे फेचर के बारे में जो की लिक्स और यूमर्स के दोर्रे निकल कर आई है दोस्तों जी उनी एस 11 एक डूल स्पेस होगा जो की 4G4D को सपोर्ट करेगा और ये Android OS 7.1 यानि की नौगट आउट अफ द बोक्स अरंद कर सकता है दोस्तों बात कर ले प्रोसेसर की तो जी उनी एस 11 में इमेडिया टेका हिलियो P23 प्रोसेसर देखने को मिल सकता है जो की एक ओक्टाकॉड प्रोसेसर है दोस्तों बात कर ले बैटरी की तो जी उनी एस 11 में 3600 इमेज की बैटरी देखने को मिल सकती है जो की एक non-removable बैटरी होगी तो दोस्तों यही कुश इंभर में संजी ओनी S11 के बारे में निकल कर आई थी अब ऐसे मैं दोस्तों देखना होगा इसे किस प्राइस सेग्मेन में लॉंच किया जाता है इसे के साथ इस वीडियो मिलना है दोस्तों हमें उमीद है अपके रियू पसंद आया होगा अगर अपके रियू पसंद आया तो क्रिपे लाइक कीजिए सेडियो को और हमें चला को प्री सब्सक्राइब कीजिए तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं लोड़ो इंजाए हिंद वन्ने मात्रम